नमस्ते, this is me, मांसी गुलाटी, your face yoga expert and your watching fit तक आज हम योग करेंगे डबल चिन के लिए डबल चिन के लिए बहुत सिंपल आसन मैं आपको बताऊंगी मेरे पास अक्सर लोग बोलते हैं हमें डबल चिन के समस्या है उसके लिए कुछ बताईए कि हम क्या करें और मेरे जो आसन है वो तीन दिन में ही work करेंगे तीन दिन में ही आप पाएंगे कि आपका डबल चिन कम हो गया है और इसको अगर आप regular करेंगे तो धीरे धीरे आपको डबल चिन की समस्या दूर हो जाएगी और कभी वी आपका डबल चिन होगा भी नहीं जो आपकी lower jaw से लेकर collar bone तक होता है ये muscle inactive हो जाता है blood circulation का flow कम हो जाता है उसको active करने के लिए कुछ आसन हम करेंगे जो सबसे best आसन होते हैं और बहुत ही जल्दी work करते हैं तो let us start first आसन is very beautiful आसन इस वी called pout pose तो pout बनाएंगे हम आप जब pout बनाते हैं आप देखिए आप अपने jaw को आपके muscles अंदर की तरफ stretch कर रहे हो आप eyes more wider पोटो के लिए तो हम अकसर ही pout बनाते हैं अब अपनी double chin को भी सुधारने के लिए pout बनाएंगे तो we'll do it again और कोई भी face yoga का आप आसन करते हैं उसको तीन बार करना बहुत ही जरूरी होता है अगर आप इसको तीन बार करेंगे तीन दिन में ही आपकी double chin दूर हो जाएगी तो दुबारा करेंगे तीन के लिए hold कीजिये दिरे दिरे ताइम को भढ़ाएगे 15 हैं आपट फही जो हैं सकते हम आपटी के खूछ तार्फ नयुदो घरिग्याई का अप्यक्त⁡ आपक्या दार्स युदोछ वही टो स्टات कोड़ ke चाया ह्ट अभी double chin के लिए मैं एक और आसन बताऊंगी, यह बहुत अच्छा आसन होता है, इससे भी हमारा double chin दूर हो जाता है, और साथ में चिन लोगों को thyroid की समस्या होती है, वो भी धीरे धीरे इससे we can get rid of thyroid also, very simple, now we'll do this exercise, look up, इदा रखिये, योग करते वक्त कोशिश कीजिए, कोश आप मेरे साथ ही बैट के योग करें, और double chin की समस्या से दूर होएं, और साथ में face yoga जब भी करते हैं, face yoga से आपके चहरे पे एक youthful, because हम चहरे की exercise कर रहे हैं, एक youthful सी vitality हाती, एक सुन्दर सा निखार आता है, जो हमारी age को भी control करता है, तो एक और exercise में आपको बिताऊंगी, यह भी बहुत simple exercise है, और बहुत अच्छी होती है, double chin के लिए, look to your left side, तो यह right and left का movement होता है, यह भी बहुत अच्छा होता है, लेकिन अब हम इसमें exercise करेंगे, left side देखेंगे, now pull your tongue out, relax, chain the side, इसको करने से 100% हमारा double chin ठीक हो जाता है, और साथ में कभी भी fat नहीं आता है, लास्ट मैं आपको बताना चाहूंगी, जब आप पूरे आसन करने के बाद, आप एक मिनिट के लिए अपनी बॉड़ी को, अपने double chin को, मतलब लैक, इसको हम अपने नेक को metric करेंगे, किस तरह से करेंगे मैं आपको बताती हूं, lock करेंगे, blow, do it for ten count, यह भी आपकी बॉड़ी के आपके पेस के जो bad toxins होता है, उसको clear करता है, इससे भी आपका पेस एक meditation, meditate pose रहता है, आपके चहरे पेक शान्ती का भाव बना रहता है, एक चीज और बताऊंगी, हम किचन में बहुत डिफरेंट डिफरेंट कुकिंग उल यूज़ करते हैं, तो कोई कोशिच कीजिए, आप कोई भी एक oil यूज़ कीजिए, जो बहुत अच्छा रहता है, और साथ में, मैं हमेशा बोलती हूँ, पांच बजे के बाद oily food को avoid कीजिए, पांच बजे के पहले oily food, junk food खा सकते हैं, sun is there, sun can absorb, but after 5 इसको avoid कीजिए, और इसी तरह से हमारे साथ योग करते रहिए, बहुत अच्छा आसन मैंने आपको बताया है, डबल चिन के लिए, पानी पीजिए, पानी पीना बहुत important होता है, और साथ में, डबल चिन के लिए एक और चीज़ मैं आपको बताती हूँ, हल्दी की चाय, हल्दी की चाय बहुत effective होती है, वो इसी तरह से हमारे साथ पेस योगा करते रहिए, डबल चिन के लिए जो मैंने आपको आसन बताया है, उसको पॉलो करिए, हम फिर मिलेंगे, तैंक यू